नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। आज मैं आपको देने वाला हूं गार्डन का टूर और बताने वाला हूं गार्डन में लगी हुई सब्जियों का अपडेट। गार्डन में कुछ नई सब्जियों वाले पौधे लगाए थे, वो तैयार हो रहे हैं और अभी बहुत अच्छा समय है सर्दियों की सब्जियां लगाने का। तो आप अभी क्या-क्या अपने गार्डन में लगा सकते हैं ये भी मैं आपको बताऊंगा, पूरा GARDEN TOUR दिखाऊंगा, गार्डन में लगे हुए पौधों का अपडेट भी दूंगा। तो वीडियो पूरा देखिएगा, साथ में आपके कोई सवाल हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख दीजिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपक और आप देख रहे हैं terrace and gardening YouTube channel. यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। ये सामने लगी हुई है धनिया, और धनिया देखिए सर्दियों में बहुत अच्छी होती है। ये दूसरी बार मैंने धनिया लगाई है, पहली बार जो धनिया लगाई थी उसकी हार्वेस्टिंग हम करने लगे हैं, वो मैं आपको अभी दिखाऊंगा। और धनिया लगाते समय ध्यान रखें कि जब इसके बीज लगाएं उसके बाद मॉइस्चर को मेंटेन करके रखें। बहुत ज़्यादा मिट्टी गीली नहीं होनी चाहिए, लेकिन सूखनी भी नहीं चाहिए। उसके बाद धनिया जो उगने में थोड़ा ज़्यादा समय लेगी, 10 से 15 दिन का समय ले लेती है। एक बार धनिया उग जाएगी तो बहुत अच्छी बढ़ेगी। ये 48 24 12 इंच का ग्रो बैग है, रेक्टेंगुलर ग्रो बैग है, जो इस तरह से पीवीसी पाइप के फ्रेम के साथ आता है। और आप इसमें धनिया भी लगा सकते हैं, पालक, मेथी जैसी चीज़ें लगा सकते हैं, साथ में टमाटर मिर्च जैसे पौधे भी लगा सकते हैं। तो लगभग सभी तरह की सब्जियां इस ग्रो बैग में लग जाती हैं। इस तरफ की बात करें यहाँ, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं हमारी, आ, अरबी लगी हुई है। अरबी अब हमें निकालनी है, पुरानी अरबी है, हमने पहले लगाई थी, तो ये हार्वेस्टिंग के लिए तैयार हो गई है। यहाँ पर देखें तो यहाँ पर हमारी ये हल्दी, जो कि काली वाली हल्दी है, पीली वाली हल्दी है, अब इसके पत्ते इस तरह से होंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। कम पानी दीजिए, सर्दियों में ये पक जाएगी, उसके बाद इसको हार्वेस्ट कर लेंगे। यहाँ पर हमारे बैगन हैं, बैगन कौन से, तो पिंक बैगन देखिए काफ़ी अच्छे यहाँ पर बैगन लगे हुए हैं, पुराने पौधे हैं, अब इनमें फूल बहुत अच्छे आ रहे हैं देखिए। तो यहाँ पर फिर से बहुत अच्छी फ्रूटिंग होने वाली है, तो यहाँ से हमें बैगन मिलेंगे, इनमें आप खाद दे सकते हैं। सामने यहाँ पर देख रहे हैं तो हमने धनिया लगाई है, इस तरफ हमने लगा दी है पालक। अब देखिए पुरानी जो मैंने पालक लगाई थी वो हो गई थी ख़राब, क्योंकि उसमें इल्ली लग गई थी। ये वाली पालक अभी सही चल रही है, थोड़ी बहुत इल्ली इसमें भी है, देखते हैं, वरना इसमें भी नीम ऑयल का स्प्रे करके ट्राई करेंगे, शायद वो ख़त्म हो जाए। तो ये पालक है, पालक भी आप अभी लगा सकते हैं, बहुत अच्छा समय है। इस तरफ ये जो आप देख रहे हैं ये मूली है। देखिए मूली सर्दियों में बहुत अच्छा रिजल्ट देती है। मूली और गाजर दोनों चीज़ें आप अभी लगा सकती हैं और नवंबर का महीना बेस्ट होता है इन्हें लगाने के लिए। मैंने 30 अलग-अलग सब्जियां बताई हैं जो आप नवंबर के महीने में लगा सकते हैं। आप वह वीडियो भी देख सकते हैं, उसमें डिटेल में समझाया है कि आप नवंबर में क्या लगा सकते हैं। तो ये हमने लगा दी है मूली। ये मूली है लंबी वाली जो कि वाइट कलर की होती है। एक और मूली आती है लाल कलर की जो कि छोटी होती है, गोल होती है, एक महीने में ही तैयार हो जाती है। इसे तैयार होने में लगभग लगभग 2 महीने का समय लगने वाला है। ये जो ग्रो बैग है 60 12 12 इंच का है, मतलब कि 5 फीट इसकी लंबाई है, 12 फीट ऊंचाई है, 12 फीट ही चौड़ाई है।
दो रो बनाकर हमने मूली के बीज लगा दिए थे और अब आप देखिए पौधे कुछ इस तरह से हो गए हैं। अगर पौधे ज़्यादा घने हैं तो आपको थिनिंग करनी होगी। थिनिंग क्या होती है, जैसे मैं आपको बता दूं, यहाँ पर देखिए ये तीन चार पौधे एक साथ हैं तो मैं इस एक पौधे को निकाल दे रहा हूँ, तो ये होती है थिनिंग। यहाँ से जो ज़्यादा एक्स्ट्रा पौधे होते हैं वो हमें हटाने पड़ते हैं। ये हमारा एक कॉक्सकॉम का पौधा उग गया था अपने आप, तो ये मखमली फूल होता है। देखिए इस तरह से इसमें बिल्कुल मखमल की तरह ये फूल खिल जाते हैं, बहुत लंबे समय तक खिले रहते हैं। तो ये आप लगा सकते हैं, अभी इसके बीज मिल जाएंगे आपको वेबसाइट organic बाज़ार डॉट नेट पर। यहाँ एक तुलसी का पेड़ है, इस तरफ आप देख रहे हैं तो अमरूद है। अमरूद में अब अमरूद थोड़े-थोड़े बड़े हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा बड़े नहीं हो रहे हैं, धीरे-धीरे ये बड़े होंगे तो ये पौधा सही चल रहा है। अगर आप अभी कुछ सर्दियों वाले फ्रूट plant, मतलब जो सर्दियों में लगाए जाते हैं, लगाना चाहें तो वो भी लगा सकते हैं। सामने यहाँ पर आप देख रहे हैं तो आम है। इसके बाद फिर से हमारा ये अमरूद, अब इस अमरूद की साइज़ देखिए, अभी ये अमरूद बड़ा नहीं हुआ है, कम से कम इतना बड़ा होगा, 500 ग्राम का अमरूद यहाँ से मिलता है हमें। सामने आप देख रहे हैं तो सीताफल है। इस तरफ आ जाएं तो ये हमारा बटर कप का जो पौधा है, इसमें फूल खिल रहे हैं। अभी धूप जैसे ही तेज़ हो जाएगी ये पूरी तरह से खिल जाएगा, इस तरह से ये खिलता है, देखने में बहुत ही सुंदर लगता है। अभी इसमें भी खाद की ज़रूरत है क्योंकि ये स्पॉट में एक साल से लगा है तो थोड़ा सा पीला होने लगा है। इस तरफ हमारे बैगन, अब जिस इस बैगन में क्या है, कुछ बैगन ख़राब लगे हुए हैं, उन्हें हार्वेस्ट करेंगे और इसकी थोड़ी सी प्रूनिंग की नीड है क्योंकि इसमें बहुत अच्छी फ्लावरिंग नहीं हो रही है। फ्लावरिंग हो रही है आप देखिए, लेकिन अच्छी फ्लावरिंग नहीं आ रही है, तो फ्लावरिंग के लिए फिर से हम प्रूनिंग करेंगे। बैगन कैसे लगते हैं तो चूचू बैगन है, इस तरह से लगते हैं, ये देखिए। और ऊपर हमारा अंगूर की बेल है, इसकी प्रूनिंग करेंगे, इसी महीने करनी है, नवंबर के एंड में एंड में। और इसको प्रून करेंगे इसकी हार्ड वुड से। हार्ड वुड कैसी होती है, जैसे आप यहाँ पर देख रहे हैं ये कलर इस तरह से, यहाँ से कट करेंगे तो फिर जो न्यू ग्रोथ आएगी उसमें अंगूर लगेंगे। तो अंगूर की प्रूनिंग का समय अभी आ रहा है, अगर आपने लगा रखा है तो ज़रूर उसकी प्रूनिंग कर दें। बाकी एक यहाँ पर अजवाइन का पौधा है जो आप सामने देख रहे हैं। इस तरफ हमारी गाजर है। अब ये गाजर के जो बीज हैं वो बहुत ज़्यादा घने डाल दिए गए हैं, तो इन्हें हमें कम करना पड़ेगा, थिनिंग करनी पड़ेगी। ये दोनों ग्रो बैग में गाजर के पौधे आप देख रहे हैं, यहाँ पर भी ये गाजर है। गाजर बहुत अच्छी होती है सर्दियों में, जैसे कि मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया था, मूली और गाजर लगाने का बहुत अच्छा समय है। और जैसे ही अभी दिसंबर में सर्दियाँ तेज़ होंगी और गाजर आप उस समय अगर गाजर आपने लगाई है, जितनी ज़्यादा सर्दी पड़ेगी फिर गाजर आप निकालेंगे तो उतना अच्छा उसका मीठा टेस्ट आएगा। तो यहाँ पर हमने गाजर लगा रखी है, आप गाजर भी लगा सकते हैं। ये हमारा फूलों वाला पौधा जो कि गुलदाउदी है, इसकी हमने प्रूनिंग नहीं की थी। प्रूनिंग नहीं की थी तो इसकी नीचे की जो पत्तियां हैं वो अपने आप सूख रही हैं। <coughs> सॉरी। और ऊपर देखिए इसमें फ्लावर बड आ गई हैं, तो बहुत जल्दी ये फूल इसमें खिल जाएंगे। सफ़ेद कलर का ये होता है, बाद में रंग भी बदलता है।
इस तरफ हमारी मिर्च लगी है। मिर्च के हमने कुछ नए पौधे भी बनाए हैं जो मैं आपको अभी दिखाऊंगा। मिर्च आप अभी लगा सकते हैं, नई वाली बहुत अच्छे से हो जाती है सर्दियों में। ये फिर से आप देख रहे हैं तो ये मूली है। इस तरफ आ जाएं तो ये बैगन है, चूचू बैगन। और चूचू बैगन से अभी हमें हार्वेस्टिंग मिल रही है, इसलिए हमने इन पौधों को नहीं हटाया है। बाकी नए पौधे आप अभी लगा सकते हैं इस तरह से छोटे बैगन के। यहाँ पर आप देखेंगे तो हमारा नींबू का पेड़, अब नींबू के पेड़ में क्या हो रही थी, इसकी स्टेम काफ़ी स्टेम ड्राई हो रही थी, मतलब सूख रही थी काली होकर। जैसे ये आप देख रहे हैं ये स्टेम काली होकर थोड़ी सी सूख रही है। तो कल मैंने वो सारी स्टेम को काट दिया है। किस तरह से काटा है मैं आपको दिखा दूं। देखिए ये काटी हुई है हमने यहाँ से, ये जो सामने आप देख रहे हैं इसे काटा हुआ है, ये ऊपर आप देख रहे हैं इसे काटा हुआ है। तो ये थोड़ी सी नींबू में प्रॉब्लम होती ही है, ये डाई बैक होता है इसमें ऊपर से, तो आपको इस तरह से इसकी पत्तियों जो स्टेम है उन्हें कट कर देना है। और नींबू देखिए इस तरह से आ रहे हैं, तो नींबू तो अभी आ रहे हैं, बाकी उतनी ज़्यादा फ्रूटिंग नहीं है। ये बारहमासी नींबू है, बीच में थोड़ा सा कमज़ोर हो गया था, इसलिए अभी फिर से हम इसको रिवाइव कर रहे हैं ताकि ये अच्छी फ्रूटिंग करें। यहाँ पर ये अनार है और अनार में भी न्यू ग्रोथ है, इसलिए अभी अनार ज़्यादा आए नहीं है। इस तरफ हमारा अमरूद, और अमरूद में बहुत अच्छी फ्रूटिंग है, ये देख सकते हैं आप, चार पांच अमरूद एक साथ लगे हैं। यहाँ पर भी अमरूद हैं और ये भी बिल्कुल पीला हो गया था पौधा, फिर हमने इसको रिवाइव किया, इसमें खाद वगैरह डाली। दोबारा खाद डालने का समय भी आ गया है, तो बहुत जल्दी हम इसमें फिर से खाद देने वाले हैं। ये हमारी कड़ी पत्ती का पौधा, कड़ी पत्ती का पौधा बढ़िया चल रहा है। कुछ हमने परसों जो हार्वेस्टिंग की है उसमें इसकी पत्तियां हार्वेस्ट की थी और इस पौधे को हमने लगा रखा है यहाँ पर अठारह बाई अठारह इंच के ग्रो बैग में। थोड़े से बड़े ग्रो बैग में लगाएं तो अच्छा रिजल्ट मिलेगा और अच्छी पत्तियाँ आपको मिलने वाली हैं। सामने आप देख रहे हैं तो केले के पौधे लगे हैं और इनको अभी हमने शिफ्ट नहीं किया है, इनके ग्रो बैग बदलने हैं और एक ग्रो बैग में एक केले का पौधा ही लगाना है। इस तरफ आ जाएँ तो यहाँ पर हमारी मेथी, मेथी लगाने का समय अभी आ गया है। अब आप मेथी को उगा सकते हैं। तो ये देखिए ये है मेथी और बहुत अच्छी हो गई है। सर्दियों में हमने अभी इसको लगाया था, लगभग एक महीने की होने वाली होगी, कुछ दिन बीस से पच्चीस दिन की है। और इस समय आप इसे हार्वेस्ट कर सकते हैं, काट भी सकते हैं और रीग्रो भी हो जाती है। बहुत फ़ायदेमंद होती है। सर्दियों में अपने होम गार्डन में मेथी ज़रूर उगाएं। इसे कैसे उगाना है इसका कंप्लीट वीडियो मेरे चैनल पे पब्लिश है, आप वहां पर देख सकते हैं। इस तरफ हमारे कुछ करेले लगे हुए हैं। करेले में देखिए इस तरह से करेले अभी आ रहे थे तो हमने इन्हें नहीं हटाया है। और नए करेले अगर आपको लगाने हैं तो फिर आप इन्हें ज़रूर हटा दें, क्योंकि इनमें बहुत ज़्यादा फ्रूटिंग नहीं होगी। एक हमारी ये चिली जालापीनो, ये देखिए इस तरह से इसमें मिर्च लग रही हैं और एक ही पौधा बच पाया था लीफ कर्ल से, तो थोड़ा बहुत इसमें बीच में आ जाता है लीफ कर्ल, फिर चला जाता है तो फ्रूटिंग हो जाती है। तो ऐसी थोड़ी थोड़ी फ्रूटिंग हमें इसमें मिल रही है, इसलिए हमने इस पौधे को रखा है।
सामने आप देख रहे हैं तो ये है हमारा ड्रैगन फ्रूट। ड्रैगन फ्रूट में देखिए वहाँ पर दो ड्रैगन फ्रूट पक गए हैं, एक ड्रैगन फ्रूट सामने पक गया है और एक ड्रैगन फ्रूट हमारा यहाँ पक गया है। तो काफ़ी ड्रैगन फ्रूट हार्वेस्टिंग के लिए तैयार हैं। कल हमने एक ड्रैगन फ्रूट यहाँ से तोड़ा था तो उसे मैं ले गया था खाने के लिए। जब भी हमें खाने का मन होता है, ड्रैगन फ्रूट पक जाते हैं तो हम उन्हें हार्वेस्ट कर लेते हैं। इस साल ड्रैगन फ्रूट की हार्वेस्टिंग थोड़ी लेट चल रही है क्योंकि अभी सर्दियाँ नहीं आई हैं। जैसे ही सर्दियाँ तेज़ होंगी ये फ्रूटिंग करना बंद कर देगा। जून से शुरू हो जाती हैं और नवंबर तक चलती हैं। वैसे अभी नवंबर है तो ये पूरे नवंबर हमें मिलेंगे। अभी देखिए कुछ इस तरह से छोटे ड्रैगन फ्रूट जो पके नहीं हैं वो भी लगे हुए हैं। बाकी न्यू अब फ्लावरिंग इसमें बंद हो गई है, वह नहीं आ रही है। मतलब अब ये लास्ट ड्रैगन फ्रूट की हार्वेस्टिंग होगी जो मुझे ड्रैगन फ्रूट मिलेंगे। यहाँ पे हमने पालक लगाई थी जो कि हटा दी क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा रोग लग गया था, इल्ली लग गई थी। यहाँ पर बैंगन लगे हुए हैं तो बैंगन में तो बहुत अच्छी फ्रूटिंग हो रही है, आप सामने देख ही सकते हैं। ये देखिए काफ़ी अच्छे पिंक बैंगन लगे हुए हैं। और ये वाली बैंगन की वैरायटी बहुत अच्छी है, आप इसे लगाइए, इसमें फ्रूटिंग बहुत अच्छी होती है, खाने में भी बहुत अच्छा लगता है। टमाटर जो हमने रेनी सीजन में लगाए थे वो इतने बड़े हो गए हैं, इनमें इस तरह से फ्रूटिंग हो रही है, हार्वेस्ट करेंगे। नए टमाटर के पौधे लगाने का समय आ गया है। अगर आप नए पौधे बनाएंगे तो अभी जो सर्दियों में उनका रिजल्ट मिलेगा वो बेस्ट मिलेगा, तो वो ज़रूर बना लीजिए। यहाँ पर आप देख रहे हैं तो हमारा कद्दू, ये विंटर स्क्वैश है, कुछ इस तरह से होता है। कल ही हमने एक कद्दू तोड़ा था और फिर उसकी खीर बनाकर खाई अभी हमने दिवाली में, तो ये कद्दू लगा हुआ है एक। ये कद्दू भी अब हटाना है क्योंकि इसका भी एज हो गई है, ये भी अब लास्ट स्टेज में है। इस तरफ की बात करें तो धनिया, और धनिया में क्या ख़ास है, धनिया में देखिए सुबह सुबह आज हमने यहाँ से धनिया की हार्वेस्टिंग कर ली। ये देखिए ये अभी काटी गई है बिल्कुल तुरंत, और यहाँ पर ये धनिया इस तरह से लगी हुई है, ये देखिए। तो ये धनिया भी पालक के साथ ही लगाई थी, तीस दिन में तैयार हो जाती है। अर्ली कोरिएंडर के नाम से इसके बीज मिलेंगे आपको वेबसाइट organic बाज़ार डॉट नेट पर, वहाँ से आप इन्हें खरीद सकते हैं। बीच में एक देखिए टमाटर का पौधा उग गया, तो इस पौधे को अब इस स्टेज में उखाड़ कर अगर आप दूसरे ग्रो बैग में लगा देंगे, जैसे आप सामने ग्रो बैग देख रहे हैं, तो ये बड़ा हो जाएगा और इसमें फ्रूटिंग भी हो सकती है। तो इस तरह से कुछ पौधे अगर आपके गार्डन में उग जाते हैं तो फिर आप उन्हें रिपोर्ट कर दें। और जो धनिया हमने पहले काट ली थी यहाँ से, वो देखिए फिर से रीग्रो हो गई है। तो इस धनिया की खासियत ये है कि आप इसे काटते जाइए, उगती जाएगी, दो से तीन बार आप इसकी हार्वेस्टिंग ले सकते हैं। एक बार मैंने इसमें वर्मी कंपोस्ट खाद भी दिया है, ये आप देख सकते हैं, ये देखिए हमारा खाद, तो उससे काफ़ी फ़ायदा हुआ और ग्रोथ आप देख ही सकते हैं काफ़ी अच्छी हुई। तो बढ़ती, जब पौधा बढ़ती एज में रहे उस समय खाद देंगे तो आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो ये हो गई हमारी हरी धनिया, इसे ज़रूर उगाएं। अब आ जाते हैं यहाँ पर, इस तरफ हमारी लगी हुई है मेथी।
इस मेथी में थोड़ा सा पौधे ख़राब हो रहे थे, ये कॉमन प्रॉब्लम है मेथी में इस तरह से पौधे गल जाने की। ये टेम्परेचर के कारण होती है, कई बार पानी के कारण भी होती है। बाकी मेथी काफ़ी बच गई है तो ये मेथी भी अब धीरे धीरे हार्वेस्टिंग के लिए तैयार हो जाएगी। यहाँ पर लगी हुई है भिंडी। भिंडी बिल्कुल आखिरी स्टेज में है, छोटी छोटी भिंडियाँ मिल रही हैं तो हम इसे अभी रखे हुए हैं, बाद में हम इसे हटा देंगे इस महीने के, अभी हटा देंगे इसी महीने। और ऊपर आप देख रहे हैं तो झालरी वैरायटी के करेले, जब झालरी वैरायटी के करेले लंबे होते हैं, छोटे हो आ, लंबे और पतले होते हैं, तो इस तरह से करेले होते हैं, आप देख सकते हैं। तो इनकी हार्वेस्टिंग हम कंटिन्यू कर रहे हैं और चार महीने से ये हमें हार्वेस्टिंग दे रहे हैं। अभी भी थोड़े बहुत पौधे बचे हुए हैं, इनमें फ्रूटिंग हो रही है तो हमने इन्हें नहीं हटाया है। और इस तरह से इसमें फ्रूटिंग होती है। देखिए ये वेल आई हुई है और ये लगे हुए हैं करेले, और इस साइज़ में आप इन्हें हार्वेस्ट कर सकते हैं, हार्वेस्टिंग के लिए बिल्कुल तैयार हैं। तो इस तरह से ये करेले आपको खाने में भी बहुत अच्छे लगेंगे, कड़वे नहीं होंगे और फ्रूटिंग भी बहुत अच्छे करते हैं। इस तरफ आप देख रहे हैं तो हमारा एप्पल बेर, एप्पल बेर में देखिए अब बेर लग गए हैं, बड़े होने लगे हैं, एक महीने में ये बड़े हो जाएंगे और हार्वेस्टिंग के लिए तैयार हो जाएंगे। तो काफ़ी अच्छी फ्रूटिंग हुई है। उस तरफ इसका ग्रो बैग है जिसमें ये पौधा लगा हुआ है। यहाँ पर हमारी लाल भाजी, लाल भाजी की पहली हार्वेस्टिंग हो गई है, दूसरी हार्वेस्टिंग के लिए ये तैयार होने लगी है, तो इसकी भी दूसरी हार्वेस्टिंग होगी। यहाँ पर हमारी चौलई की भाजी, इसकी भी पहली हार्वेस्टिंग हो गई है, दूसरी हार्वेस्टिंग के लिए ये भी तैयार हो रही है। देखिए काफ़ी अच्छा पौधा है, बस यहाँ से हम इसे कट कर लेते हैं। इस तरफ देखें तो ये नींबू का नया पेड़ मैं बना रहा हूँ जो कि काफ़ी अच्छा चल रहा है और इसकी मैंने एक बार सॉफ्ट प्रूनिंग कर दी थी, अभी हमने नहीं की है, बाद में हम फिर करेंगे। दो साल बाद इसमें फ्रूटिंग स्टार्ट हो जाएगी इस वाले नींबू में। सामने आप देख रहे हैं तो हमारे पपीते के पौधे हैं, उनमें पपीते लगे हुए हैं। हम आपको उस तरफ से दिखाते हैं और बताते हैं उनमें क्या है। इस तरफ हमारा चेरी का plant, ये जो आप देख रहे हैं, इसमें अभी फ्लावरिंग नहीं हो रही है। मेरे हिसाब से इसमें खाद की कमी है, तो अभी मैं आपको बताऊंगा इसमें खाद कैसे देना है। चलते हैं उस तरफ। यहाँ पर हमारा पैशन फ्रूट, अब पैशन फ्रूट में एक प्रॉब्लम है, देखिए यहाँ तक तो ये अच्छे से हो जाता है, इसके बाद इसके फल इस तरह से सूखने लगते हैं और पीले नहीं होते। ये पीली वैरायटी है, मुझे नहीं पता इसका रीज़न क्या है, अगर आप में से किसी को पता है तो ज़रूर बताएं। इस तरह से ये ख़राब होने लगते हैं। तो काफ़ी फ्रूटिंग हुई है लेकिन पक नहीं रहे हैं ये जो पैशन फ्रूट है, तो वो क्यों नहीं पक रहा है आप ज़रूर मुझे बताएं अगर आप में से किसी को पता है तो। इस तरह पे एक चेरी टमाटर उग गया था ग्रो बैग में, तो उसमें देखिए इस तरह से टमाटर लगने लगे हैं, ये टमाटर लग रहे हैं, मैं अभी आपको दिखाता हूँ। तो चलते हैं हमारे फ्रूट plant की तरफ। इस तरफ कुछ ये फूलों वाले पौधे हैं और गुलदाउदी की जो कटिंग कर दी थी मैंने वो ये है।
ये देखिए इसमें भी फूल आने लगे हैं, कुछ पौधे बिल्कुल तैयार हैं फूलने के लिए और देखिए ये बहुत ज़्यादा फूल इसमें आते हैं, तो अभी इसमें भी फूल आ जाएंगे। इस तरफ हमारे गेंदे के पौधे जो कि पुराने हो चुके हैं, ये पुराने गेंदे के पौधे जो बिल्कुल हमें पूरे रेनी सीजन इनने फूल दिया, अभी भी इसमें फूल आ रहे हैं। और यहाँ पर आप देख रहे हैं तो ये नए गेंदे के पौधे, इनमें अभी जो है ग्रोथ चल रही है। और कल मैंने क्या किया, इनको ऊपर से कट कर दिया। कहाँ से कट कर दिया ये देखिए, ये जो हिस्सा है यहाँ से हमने कट कर दिया। ये जैसे आप ये टिप देख रहे हैं, इस टिप को कट कर देना होता है। यहाँ पर भी मैंने देखिए ये टिप को कट कर दिया है। इसको कट करने का रीज़न ये है कि ये जो साइड की ब्रांच है, अब हम इसे बड़ा करना चाह रहे हैं। ये जो साइड की ब्रांचेस देखिए कितनी सारी हैं, तो एक ही पौधे से चार पांच पौधों के बराबर फूल हमें लेना है। इससे क्या होगा, इसकी फ्लावरिंग थोड़ी लेट हो जाएगी। मतलब ये अभी नवंबर में ही फूल दे देता, अब ये दिसंबर में फूल देगा, लेकिन उसके बाद जो फूल देगा वो बहुत सारे देगा। तो इस समय हम इसमें खाद भी देंगे और इस तरह से इसकी पिंचिंग भी कर सकते हैं। गेंदे के पौधे में पिंचिंग करेंगे तो बहुत अच्छा आपको फ़ायदा मिलेगा। बाकी रेन लिली में भी फूल आए हुए हैं, ये देख सकते हैं आप, यहाँ पर रेन लिली फूल चुकी है। हमारा ये ग्लोडिलस में भी फूल आए हुए हैं, ये देखिए बहुत ही सुंदर इसका फूल होता है। तो एक तो फूल सूख गया था तो मैंने कल यहाँ से उसकी स्टेम को काट दिया है, इसमें कुछ फूल लगे हुए हैं। बाकी गेंदे की जो मैंने कटिंग लगाई थी उसमें बहुत अच्छे फूल आ रहे हैं। छोटे से ही पॉट में देखिए, इतने से पॉट में कटिंग लगा दी थी, उसी कटिंग को लगाने के बाद उसमें इतने अच्छे फूल आ रहे हैं। तो गेंदे को आप कटिंग से भी उगा सकते हैं। इसका डिटेल वीडियो चैनल पे पब्लिश है मेरे। पपीते के दो पौधे बनाए थे, अभी इनको मैंने ट्रांसफ़र नहीं किया है तो काफ़ी दिन से रखें, रूट बॉन्ड होने लगे हैं, ट्रांसफ़र करना चाहिए। ज़्यादा लंबे समय तक रखेंगे तो पौधे ख़राब भी हो सकते हैं। इस तरफ हमारा सदाबहार का पौधा जो आप देख रहे हैं, यहाँ पर हमारा अमरूद, अमरूद में आप देखिए नीचे तो ये सही हो गया है, ऊपर थोड़ा कमज़ोर है, तो हमने कल इसकी सब प्रूनिंग यहाँ से काट दिया, इसको प्रूनिंग कर दी जितनी भी इसकी एक्स्ट्रा ब्रांच थी। अब इसमें न्यू ग्रोथ होगी इस तरह से, और फिर देखते हैं उसमें हमारे किस तरह से अमरूद का पौधा बनता है। ये हमारा अंजीर है, अंजीर के साइड में ये हमारा नींबू है, नींबू का पेड़ है, इसी में ये हमारा टमाटर उग गया था जिसमें आप फ्रूटिंग देख सकते हैं। ये देखिए ये लगे हुए हैं टमाटर। और यहाँ पर ये देखिए इसकी फ्रूटिंग हमारे नींबू की, नींबू में देखिए दो चार छः नींबू एक साथ लगे हुए हैं। तो ये छः नींबू हमारे बड़े हो रहे हैं और ये नींबू बहुत जल्दी बड़े हो जाएंगे। तो इस तरह से आप ज़्यादा गुच्छों में भी नींबू पा सकते हैं अगर आपकी वैरायटी अच्छी है। नीचे ग्रो बैग अठारह बाई अठारह इंच का ग्रो बैग है। यहाँ पर हमारे अनार के पौधे और इनमें भी अभी ग्रोथ हो रही है, बहुत ज़्यादा न्यू ग्रोथ है, तो इसकी बहुत ज़्यादा प्रूनिंग करनी पड़ेगी ताकि हार्डवुड बचें और फिर उसमें फ्रूटिंग हो। ये सहतूत है हमारा, ये सेब का पौधा है, अन्ना वैरायटी और एप्पल वैरायटी, दो वैरायटी के सेब के पौधे मैंने लगाए हुए हैं। अब देखते हैं इसमें फ्रूटिंग कब होती है। ये सही है, एक और वैरायटी है उसमें थोड़ा सा अभी रोग लगा हुआ है।
ये हमारा चेरी का plant. अब चेरी के plant को रिपोर्ट तो मैंने कर दिया था, लेकिन मुझे लग रहा है अभी भी उसमें खाद की कमी है, तो इसमें खाद दे देंगे और फिर देखते हैं इसमें फ्रूटिंग कब होती है। बाकी यहाँ चीकू का एक plant था जो कि कल रिपोर्ट कर दिया है मेरे हिसाब से पापा जी ने, छोटे ग्रो बैग में लगा दिया है, लेकिन ठीक है, एक साल बाद इसको बड़े ग्रो बैग में रिपोर्ट करेंगे। सामने आप देख रहे हैं तो ये हमारा हींग का plant है, हींग होती है इसमें। ये हमारे बैंगन के पौधे हैं जी, बड़ा बैंगन है, हमारे लोकल एरिया में होता है, जो भरता बनाने में यूज होता है, तो रेतीली जगह में होता है। इसके पौधे लगा दिए हैं ये पापा जी ने, तो अब देखते हैं इसमें कैसी फ्रूटिंग मिलती है। इस तरफ हमारे जो एवोकेडो के plant हैं वो इस तरह से हैं, आप देख सकते हैं, ठीक ठाक हैं, बहुत अच्छी कंडीशन में नहीं है। पीछे हमारा आप देख रहे हैं तो नींबू है, एक हमारा ये एप्पल हरमन 99 की वैरायटी है, और ये हमारे पपीते हैं। पपीते में देखिए फ्रूटिंग फिर से स्टार्ट हो गई है ऊपर, यहाँ तो फ्रूटिंग हुई, बीच में रुक गई, अब वहाँ पर आप देखिए फिर से पपीते लगने लगे हैं। सेम ऐसे ही यहाँ पर भी पपीते आ गए हैं। और इस तरह की जो ये डाली है इसकी, इसको हटा दीजिए। ये पपीते तो आ गए हैं, ऊपर से फिर से फ्रूटिंग स्टार्ट हो रही है। तो पपीते से अब हमें ये वाले पपीते तो बहुत जल्दी पक भी जाएंगे। इस तरफ हमारा ये अमरूद का पेड़ जो कि पिंक अमरूद है, इसमें पिंक कलर का अमरूद होता है और ताइवान पिंक बोलते हैं शायद इसे, और बहुत अच्छा इसका रिजल्ट है। बाकी अभी पौधे ने फ्रूटिंग बहुत ज़्यादा की है, इसलिए थोड़ा सा कमज़ोर दिख रहा है। बाकी ये एक और सेब का ये पौधा है और इसमें एक प्रॉब्लम है, इसकी पत्तियां ऊपर की जो न्यू ग्रोथ है वो इस तरह से हो रही हैं, शायद इसमें माइक्रो न्यूट्रिएंट की कमी है। अगर आप में से किसी को पता है तो ज़रूर बताएं इस तरह से पत्तियां क्यों हो रही हैं। और मुझे लग रहा था इसमें धूप की कमी है तो मैंने इसे धूप में रख दिया है। धूप में रखने के बाद भी अभी इसमें इस तरह से ये पत्ते हो रहे हैं। तो अगर आप में से किसी को पता है तो ज़रूर बताएं इस तरह का कैसे मैं इसे सही करूं। बाकी एक बार मैं खाद का मिक्सचर बनाकर तो इसमें दे दूंगा, ताकि अगर कुछ न्यूट्रिशन की कमी हो तो वो दूर हो जाए। तो ये है फ़िलहाल गार्डन का अपडेट, गार्डन में लगी हुई सब्जियों और फल वाले पौधों का अपडेट आपने देख लिया। अगर आपके कोई डाउट हैं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखिए। नवंबर का महीना बहुत अच्छा है अपने होम गार्डन में सब्जियां उगाने का, फलों वाले पौधों को लगाने का और फूल उगाने का। तो इस महीने अपने गार्डन में जो जो चीज़ें आपको लगानी है वो लगाइए, बहुत अच्छा आपको रिजल्ट मिलेगा। आने वाली सर्दियों का मौसम बहुत अच्छा है gardening करने के लिए, उसमें आप ज़्यादा से ज़्यादा पौधों को अपने गार्डन में लगाएं और फिर उनकी हार्वेस्टिंग लें, आपको बहुत अच्छा लगेगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो LIKE करें, SHARE करें, चैनल को SUBSCRIBE करना ना भूलें। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी gardening.